यूपी की योगी सरकार का दो साल का कारेकाल पूरा हो चुका है और ये कारेकाल ऐसे समय में पूरा हुआ है जब देश और परदेश में लोगसभा चुनाओ का बिगुल बच चुका है सूबे के चुनावी रन में मोधी सरकार के साथ साथ योगी सरकार के कामकाज को लेकर भी कसोटी पर परखा जाएगा CM योगी अदित्यनाथ ने 19 मार्च 2017 को सूबे की सत्ता की कमान सम्हालते ही बदलाओ के लिए कई बड़े और कड़े फैसले लिये थे फिर चाहे वो अपराधियों पर कसी गई लगाम हो या फिर शहरों के नाम बदलने का फैसला आज हम आपको योगी द्वारा उठाएगे यैसे ही पांच बड़े कदम के बारे में बताएंगे जिनोंने सूबे को बदल कर रख दिया नमबर एक अपराधियों के एंकाउंटर की खुली छूट यूपी में अपराधियों पर लगाम कसने और कानून विवस्था को दुरूस्त करने के लिए CM योगी अदित्यनाथ ने पुलीस को खुली छूट दे दी थी और इसके बाद यूपी पुलीस ने अपराधियों के खिलाफ कठोर कारवाई करते हुए एंकाउंटर अभियान चलाया हलाकी से लेकर सवाल भी खड़े हुए लेकिन सरकार ने इससे कोई समझोता नहीं किया क्योंकि योगी अदित्यनाथ का कहना था कि अपराधियों के प्रती हमारी जीरो टोलरेंस की नीती है नमबर दो अवैद बूचड खानों पर लगाम योगी अदित्यनाथ ने सत्ता के सिंगहासन पर विराजमान होते ही सबसे पहले अवैद बूचड खानों पर लगाम कसी थी योगी के शपत लेने के दूसरे दिन से ही अवैद बूचड खाने बंद करने की कारवाई होने लगी वाराणसी से लेकर लखीम पूर खीरी, गाजाबाद और मेरट जैसे तमाम शहरों में अवैद बूचड खानों पर परशाशन का डंडा था और बड़ी तादाद में अवैद बूचड खाने बंद कर दिये गए और ऐसे में योगी अदित्यनाच सूबे को संभालते ही पूरी तरह चागे थे यूपी में महिलाओ और बच्चियों की सुरक्षा के लिए योगी अदित्यनाच सरकार ने एंटी रोमियो स्क्वेड का गठन करने का कदम उठाया और इसके बाद यूपी पुलिस ने कोलिजों और सारवजनिक स्थानों पर महिलाओ से छेड़ खानी करने वाले मंचलों की धरपकड तेज कर दी थी और इसे लेकर भी कई सवाल खड़े हुए थे लेकिन योगी सरकार ने इन मंचलों की लगाम तो कसी दी थी नमबर चार कुम्ब को बनाया दिव्य कुम्ब प्रियागराज में संगम पर योगी सरकार ने दिव्य एवं भव्य कुम्ब का सफल आयोजन कराया इन सारे आयोजनों ने प्रदेश के बारे में बनी पुरानी धार्ना को बदल कर रख दिया था पूरे शहर को सजाया और सवारा गया था इस कुम्ब को दिव्य बनाने के लिए समय से पहले ही बजट जारी कर दिया गया था और योगी खुद कई बार प्रियागराज का दोरा कर महा कुम्ब की तयारियों का जायजा लेते रहे थे और उसी का ये परिणाम था कि कुम्ब को दिव्य कुम्ब बनाया गया और नमबर पांच नोईडा आकर तोड़ा मिथक योगी अधित्यनात ने इस अंधिविश्वास को भी तोड़ा कि नोईडा जाने वाले मुख्यमंत्री को अपने पज से हटना पड़ता है इसी माननेता के चलते पहले कुछ सीम नोईडा जाने से बचते रहे लेकिन योगी अधित्यनात नोईडा गए और एक बार नहीं कहीं बार गए ये माननेता तब बनी जब 1988 में ततकालेन मुख्यमंत्री वीर भादुर सिंग नोईडा से लोटे थे तो उन्हें अपनी गद्धी छोड़नी पड़ी थी लेकिन सीम योगी ने इस भ्रहम को भी तोड़ कर रख दिया तो ये थे सीम योगी के पाच बड़े कदम जिन्होंने सूबे की शकल को बदल कर रख दिया था हलाकि इसके अलावा भी योग्या दित्तेनात की सरकार में काफी काम हुए हैं आपकी इन पाच कड़े फैसलों के बारे में क्या राय हैं? कमेंट कर बताइए, साथ इस वीडियो को लाइक और शेर कर दीजे और आपके अपने चैनल हेडलाइनस यूपी को भी सब्सक्राइब कर दीजी